स्टार्ट कर रहे हैं IUPAC Nomenclature का थर्ड लेक्चर। इस थर्ड लेक्चर में हम पढ़ेंगे degree of carbon in hydrocarbons. जो हाइड्रोकार्बन कंपाउंड्स हैं उनके अंदर कार्बन की डिग्री। तो देखिए, अगर हम बात करें कार्बन की डिग्री तो कार्बन फोर टाइप्स क्या होता है। अगर डिग्री डिग्री बेसिस से हम देखें, अगर डिग्री के बेसिस पे देखें तो कार्बन फोर टाइप्स का होगा। वन डिग्री कार्बन या बोलते हैं प्राइमरी कार्बन, टू डिग्री कार्बन या बोलते हैं सेकेंडरी कार्बन, थ्री डिग्री कार्बन या इसको बोलते हैं टर्सरी कार्बन, फोर डिग्री कार्बन या क्वाटनरी कार्बन। अब बात करें प्राइमरी कार्बन की या वन डिग्री कार्बन की। ऐसा कार्बन जो डायरेक्टली अनदर वन कार्बन से अटैच हो, ऐसा कोई भी कार्बन जो डायरेक्टली वन कार्बन से अटैच हो, चाहे सिंगल बॉन्डेड हो, चाहे डबल बॉन्डेड हो, चाहे ट्रिपल बॉन्डेड हो, इससे मतलब नहीं है। मतलब सिर्फ इतना है कि कोई भी कार्बन अनदर कितने कार्बन से अटैच है। अगर कोई भी कार्बन अनदर वन कार्बन से डायरेक्टली अटैच है तो वो वन डिग्री है, और अनदर टू कार्बन से डायरेक्टली अटैच है तो वो टू डिग्री है, और अगर थ्री कार्बन से डायरेक्टली अटैच है तो वो थ्री डिग्री है, और अगर फोर कार्बन से डायरेक्टली अटैच है तो वो क्या कहलाएगा, फोर डिग्री कार्बन। क्लियर? तो कोई भी कार्बन अनदर कितने कार्बन से डायरेक्टली अटैच है वो क्या कहलाएगी, उसकी डिग्री। अगर वन कार्बन से अटैच है तो वन डिग्री कार्बन, दो से अटैच है तो टू डिग्री कार्बन, थ्री से अटैच है तो three degree carbon, four carbon से अटैच है तो four degree, four degree carbon या बोलते हैं क्वाटनरी। ठीक है, तो वन डिग्री को प्राइमरी कह सकते हैं, टू डिग्री को सेकेंडरी कह सकते हैं, और थ्री डिग्री को टर्सरी भी कह सकते हैं, और फोर डिग्री कार्बन को क्वाटनरी कार्बन भी कह सकते हैं। चलिए बात करें, देखिए पहला एग्जाम्पल देखें। अगर हम बात करते हैं इस कार्बन की, तो ये कार्बन डायरेक्टली इस एक कार्बन से अटैच है। देखिए ये कार्बन इस कार्बन से डायरेक्टली अटैच नहीं है, ये कार्बन डायरेक्टली इस कार्बन से अटैच है, तो क्या कहलाएगा, ये केवल एक ही कार्बन से अटैच है तो क्या कहलाएगा, वन डिग्री कार्बन। अगर हम बात करें इसकी तो ये कार्बन डायरेक्टली एक और एक दो, डायरेक्टली टू कार्बन से अटैच है तो क्या कहलाएगा, टू डिग्री कार्बन। इसकी बात करें तो ये कार्बन भी एक और एक दो, दो कार्बन से डायरेक्टली अटैच है तो ये क्या कहलाएगा, टू डिग्री कार्बन। यहाँ देखें इस कार्बन की बात करें तो वन टू थ्री फोर, तो डायरेक्टली फोर कार्बन से अटैच है तो क्या कहलाएगा, फोर डिग्री कार्बन। यहाँ देखें ये कार्बन डायरेक्टली वन कार्बन से अटैच है तो वन डिग्री, ऐसे ये भी वन डिग्री, ये भी क्या हो जाएगा, वन डिग्री। क्लियर? चलिए अब बात करें इस कंपाउंड के अंदर अगर हम देखें तो वन डिग्री कार्बन कितने, एक दो तीन चार। टू डिग्री कार्बन बात करें तो टू है, फोर डिग्री कार्बन देखें तो कितना है, वन। चलिए बात करें, अब सुनिए, वन डिग्री कार्बन से, वन डिग्री कार्बन से जो कार्बन अटैच होंगे, वन डिग्री कार्बन पे जो अटैच हाइड्रोजन होंगे वो क्या कहलाएँगे, one degree hydrogen. One degree carbon से जो अटैच हाइड्रोजन होंगे वो कहलाएँगे one degree hydrogen. One degree carbon से जो अटैच होंगे हाइड्रोजन वो कहलाएँगे one degree hydrogen. One degree carbon से जो अटैच हाइड्रोजन है वो क्या कहलाएँगे, वन डिग्री हाइड्रोजन। ठीक, अगर हम बात करें टू डिग्री कार्बन की, चलिए इसको हम थोड़ा सा डिग्री चेंज कर दें। अगर हम बात करें इसकी बैलेंसी पूरी करें, इसको हम ऐसे रख लें सी एच थ्री, तो अब ये कैसा हो गया, अब ये कार्बन कैसा हो जाएगा थ्री डिग्री, और ये कार्बन कैसा हो जाएगा वन डिग्री। तो देखिए वन डिग्री कार्बन से अटैच जो हाइड्रोजन है वो क्या होंगे वन डिग्री। ऐसी थ्री डिग्री कार्बन से जो अटैच हाइड्रोजन होंगे तो वो क्या कहलाएंगे थ्री डिग्री हाइड्रोजन, ठीक। ऐसे टू डिग्री कार्बन से जो अटैच हाइड्रोजन होंगे वो क्या कहलाएंगे टू डिग्री हाइड्रोजन। क्लियर। तो अगर हम बात करें वन डिग्री हाइड्रोजन की, तो वन डिग्री हाइड्रोजन की देखें, काउंटिंग करें तो थ्री और थ्री सिक्स और थ्री नाइन और थ्री कितना हो गया ट्वेल्व और थ्री कितना हो गया फिफ्टीन। तो अगर यहाँ बात करें वन डिग्री हाइड्रोजन की तो वो कितने होंगे फिफ्टीन, ठीक। बात करें टू डिग्री हाइड्रोजन की तो टू डिग्री कार्बन से जुड़ने वाले दो हाइड्रोजन हैं, ये कितने होंगे, तो टू डिग्री कितने हो गए यहाँ टू, ठीक। अगर हम थ्री डिग्री की बात करें तो थ्री डिग्री कार्बन एक ही कार्बन है और उस पर लगने वाला एच कितना है वन, तो थ्री डिग्री हाइड्रोजन कितना हो गया वन। बात करें फोर डिग्री की तो फोर डिग्री कार्बन तो है मगर फोर डिग्री हाइड्रोजन नहीं है। फो-, देखिए फोर डिग्री कार्बन कब होगा, कोई भी कार्बन फोर डिग्री तब होगा जब वो डायरेक्टली फोर कार्बन से अटैच हो, और कार्बन की वैलेंसी कितनी होती है फोर, और उसकी चारों की चारों वैलेंसी क्या हो गई अनदर कार्बन से फिल हो गई है, तो इस पर कोई भी हाइड्रोजन नहीं होगा। तो फोर डिग्री हाइड्रोजन एग्जिस्ट नहीं करता, वो कितने हो जाएंगे जीरो। तो ध्यान रखेंगे four degree hydrogen is not possible, क्योंकि फोर डिग्री कार्बन पे ऑलरेडी फोर, फोर डिग्री कार्बन की ऑलरेडी चारों वैलेंसी किससे भर चुकी हैं, कार्बन से फिल हो चुकी हैं, तो उस पर और कोई फर्दर हाइड्रोजन नहीं होगा और कोई एटम नहीं होगा, ठीक। तो आप ध्यान रखेंगे फोर डिग्री हाइड्रोजन एग्जिस्ट नहीं करता। क्लियर हुई बात। तो hydrogen directly attach with one degree carbon, one degree carbon से जो भी हाइड्रोजन डायरेक्टली अटैच होगा उसे हम क्या बोल देंगे वन डिग्री हाइड्रोजन। क्लियर होगी बात। नेक्स्ट देखिए, अगर हम बात करें नेक्स्ट एग्जाम्पल की तो देखिए यहाँ देखिए, अगर हम देखें इस बात की तो ये कार्बन डायरेक्टली इसे एक वन कार्बन से अटैच है तो क्या कहलाएगा ये वन डिग्री। ये कार्बन डायरेक्टली दो कार्बन से अटैच है तो क्या कहलाएगा टू डिग्री। यहाँ देखें ये कार्बन डायरेक्टली क्या है दो कार्बन से अटैच है तो टू डिग्री। ये कार्बन भी डायरेक्टली दो कार्बन से अटैच है तो टू डिग्री, और ये कार्बन डायरेक्टली वन कार्बन से अटैच है तो क्या कहलाएगा वन डिग्री। अब हम बात करते हैं वन डिग्री हाइड्रोजन की, तो वन डिग्री कार्बन पे जो भी हाइड्रोजन डायरेक्टली अटैच होंगे वो क्या कहलाएंगे वन डिग्री हाइड्रोजन। ये वन डिग्री कार्बन पे जो भी हाइड्रोजन डायरेक्टली अटैच होंगे वो क्या कहलाएंगे वन डिग्री हाइड्रोजन, ठीक। अगर हम बात करें तो टू डिग्री कार्बन से जो भी हाइड्रोजन डायरेक्टली अटैच होगा वो क्या कहलाएगा टू डिग्री, ये भी क्या कहलाएगा टू डिग्री, और ये भी क्या कहलाएंगे टू डिग्री हाइड्रोजन। तो अगर हम यहाँ बात करें number of one degree hydrogen, तो वन डिग्री हाइड्रोजन कितने हुए थ्री और थ्री सिक्स, ठीक। अगर हम बात करें टू डिग्री की तो टू डिग्री देखिए टू यहाँ पे है, टू यहाँ पे फोर और टू ये हो गया सिक्स, तो टोटल कितने टू डिग्री हाइड्रोजन कितने हो गए इसमें सिक्स। अगर हम बात करें थ्री डिग्री हाइड्रोजन की तो कोई भी कार्बन इसमें थ्री डिग्री नहीं है तो फिर थ्री डिग्री हाइड्रोजन इसमें नहीं होगा, क्या होगा जीरो।
वन डिग्री हाइड्रोजन क्या होता है? Hydrogen attach with one degree carbon. तो वन डिग्री कार्बन पे जो भी हाइड्रोजन अटैच होंगे उन्हें क्या बोलेंगे? One degree hydrogen. ऐसे टू डिग्री कार्बन पे जो भी हाइड्रोजन अटैच होंगे वो क्या कहलाएँगे? Two degree hydrogen. ऐसे थ्री डिग्री कार्बन पे जो भी एच अटैच होगा वो क्या कहलाएगा? Three degree hydrogen. Clear? और फोर डिग्री हाइड्रोजन एग्जिस्ट नहीं करता। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट एग्जाम्पल पे देखिए, इस कार्बन की डिग्री की बात करें तो ये कार्बन अनदर वन कार्बन से अटैच है तो क्या कहलाएगा? वन डिग्री हाइड्रोजन कार्बन। ये कार्बन अनदर टू कार्बन से अटैच है तो क्या कहलाएगा? टू डिग्री कार्बन। ठीक, और अगर हम बात करें तो ये कार्बन भी अनदर डायरेक्टली वन कार्बन से अटैच है, चाहे वो डबल बॉन्डेड हो चाहे सिंगल बॉन्डेड हो, इससे मतलब नहीं है। मतलब है कोई भी कार्बन डायरेक्टली अनदर कितने कार्बन से अटैच है, तो ये अनदर वन कार्बन से अटैच है तो क्या कहलाएगा? One degree. Clear? तो देखिए अगर हम बात करें हाइड्रोजन की यहाँ पे, तो अगर वन डिग्री हाइड्रोजन देखें तो कितने हो गए? थ्री, और इस पे वन डिग्री कितने हैं? टू। तो ज़रूरी नहीं है कि वन डिग्री कार्बन पे तीन ही एच हों, वन डिग्री कार्बन पे टू एच भी हो सकते हैं, वन डिग्री कार्बन पे वन एच भी हो सकता है और वन डिग्री कार्बन पे ज़ीरो एच भी हो सकता है। वो डिपेंड करेगा उसकी डबल बॉन्ड से वैलेंसी फिल हो रही है कि ट्रिपल बॉन्ड से वैलेंसी फिल हो रही है। ठीक है, चलिए तो फिलहाल अगर हम यहाँ बात करें वन डिग्री हाइड्रोजन की तो कितना हो गया? थ्री और टू कितने हो गए? फाइव। और टू डिग्री हाइड्रोजन की बात करें तो केवल कितना होगा? वन। नेक्स्ट, अगर हम नेक्स्ट बात करें <clears throat> तो देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल में बात करें तो ये कार्बन डायरेक्टली वन कार्बन से अटैच है तो वन डिग्री, ये वन कार्बन से अटैच है, उधर वो कार्बन नहीं है, क्या है ये? नाइट्रोजन। तो ये कार्बन भी डायरेक्टली वन कार्बन से ही अटैच है तो ये क्या कहलाएगा? वन डिग्री कार्बन। ठीक, बात करें हाइड्रोजन की तो ये हाइड्रोजन भी directly one car one degree carbon से अटैच है तो वन डिग्री हाइड्रोजन होंगे, और ये भी क्या होंगे? One degree hydrogen. तो इसमें वन डिग्री हाइड्रोजन कितने हो जाएंगे? फोर। तो देखिए इस वन डिग्री हाइड्रोजन पे कितने हाइड्रोजन है, इस वन डिग्री कार्बन पे कितने हाइड्रोजन है? थ्री। इस वन डिग्री कार्बन पे कितने हाइड्रोजन है? वन। इस वन डिग्री कार्बन पे कितने हाइड्रोजन है? टू। तो वन डिग्री कार्बन पे हाइड्रोजन थ्री भी हो सकते हैं, टू भी हो सकते हैं, वन भी हो सकता है और जीरो भी हो सकता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो देखिए कार्बन वन डिग्री हो जाएगा क्योंकि डायरेक्टली वन कार्बन से अटैच है। ये कार्बन वन और वन टू, टू से अटैच है टू डिग्री, ये कार्बन एक और एक दो, टू डिग्री, ये एक से अटैच है तो वन डिग्री। यहाँ बात करें तो वन डिग्री एच कितने होंगे? थ्री। यहाँ वन डिग्री एच कितने होंगे? थ्री। और टू डिग्री कार्बन तो है मगर एच नहीं है क्योंकि इसकी वैलेंसी ऑलरेडी कार्बन से फिल हो चुकी है। तो देखिए two degree, one degree, three degree H हो भी सकते हैं और नहीं भी, मगर four degree possible, four degree hydrogen possible नहीं होता। चलिए तो अगर यहाँ वन डिग्री हाइड्रोजन की बात कर लेंगे तो कितने हो जाएंगे? सिक्स, और टू डिग्री भी जीरो, थ्री डिग्री भी जीरो, फोर डिग्री हाइड्रोजन तो जीरो होता ही है।
सेम यहाँ बात करें, ये कार्बन अनदर वन कार्बन से अटैच है तो वन डिग्री, ये कार्बन भी अनदर वन कार्बन से अटैच है, उधर तो वो क्या है ऑक्सीजन, तो ये कार्बन सिर्फ एक ही कार्बन से डायरेक्टली अटैच है तो ये भी वन डिग्री कहलाएगा। तो इसमें ये एच भी क्या होंगे वन डिग्री और ये एच भी क्या होंगे वन डिग्री, तो वन डिग्री एच कितने हो जाएंगे फोर। इसमें केवल एक ही टाइप का एच है one degree. Clear. Next, next अगर हम बात करें एग्जाम्पल की तो देखिए <clears throat> यहाँ पे इस कार्बन की बैलेंसी करें, अगर हम इस कार्बन की बैलेंसी पूरी करें तो इस पे क्या होगा सी एच थ्री, क्योंकि इस कार्बन की एक बैलेंसी कंप्लीट हो रही, बाकी फोर बैलेंसी कंप्लीट करने के लिए मुझे थ्री एच लेने पड़ेंगे। इस कार्बन की बात करें तो इस कार्बन की वन टू थ्री, देखिए one two three valency complete है तो इस पर एक एच होगा। यहाँ बात करें तो इस कार्बन की वन और टू, दो बैलेंसी कंप्लीट हो रही है तो फोर करने के लिए दो एच, इस पे वन टू थ्री तो एक एच होगा, यहाँ पे सी एच टू होगा और यहाँ पे क्या होगा सी एच थ्री। अगर डिग्री की हम बात करें तो ये कार्बन अनदर वन कार्बन से अटैच है वन डिग्री, ये कार्बन एक दो और एक तीन से अटैच है तो क्या होगा थ्री डिग्री, ये वन और टू तो टू डिग्री, ये वन टू थ्री तो थ्री डिग्री, ये वन और टू, देखिए ये कार्बन वन और एक वन टू तो टू डिग्री और ये वन डिग्री। क्लियर। अब तो एच काउंट कर लेंगे। वन डिग्री के एच की बात करेंगे तो अब क्या हो गए वन डिग्री एच, देखिए थ्री एच ये हो जाएंगे, थ्री एच ये हो जाएंगे और तो कोई वन डिग्री नहीं है तो वन डिग्री कितना हो गया सिक्स। अगर टू डिग्री एच की बात करें तो केवल ये two degree H, two degree दो यहाँ पे हुए टू डिग्री, देखिए टू तो यहाँ पे हो गए और टू यहाँ हो गए, कितने हो गए टू डिग्री एच फोर। अगर थ्री डिग्री एच की बात करें तो एक एच ये है और एक एच ये है, कितना है टू। क्लियर। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट की अगर हम बात करें, ये कुछ कंपाउंड हैं जिनमें हमें बताना है कि one degree, two degree, three degree और फोर डिग्री कार्बन की संख्या बतानी है और फिर one degree, two degree, three degree hydrogen भी बताने हैं। तो अगर हम यहाँ बात करें देखिए तो हर एक कार्बन क्या होगा, हर एक कार्बन की कितनी वैलेंसी पूरी हो रही है। देखिए जहाँ भी ये टर्निंग होती है वहाँ सब जगह क्या होते हैं कार्बन। ये बॉन्ड लाइन नोटेशन है, मैं आपको फर्स्ट लेक्चर में पढ़ा चुका हूँ, ठीक। तो यहाँ सब जगह क्या होंगे कार्बन, हर एक कार्बन पे कितना एच होंगे टू एच होंगे, क्योंकि हर एक कार्बन की दो वैलेंसी पूरी हो रही है। तो सब जगह क्या होगा C H two, C H two, ये इस टाइप से आप लगा सकते हैं, ये देखिए क्लियर। तो हर एक कार्बन इसमें कैसा है ये टू डिग्री, तो हर एक कार्बन टू डिग्री होगा और तो इस पर लगने वाले एच भी सब क्या होंगे टू डिग्री होंगे। क्लियर। तो अगर हम बात करें तो यहाँ पे वन डिग्री कार्बन क्या हो गया ज़ीरो, टू डिग्री कार्बन कितने हो गए सिक्स, थ्री डिग्री कार्बन भी ज़ीरो, फोर डिग्री भी ज़ीरो, वन डिग्री हाइड्रोजन भी ज़ीरो, टू डिग्री हाइड्रोजन होंगे कितने देखिए कितने कार्बन है ये, सिक्स कार्बन है और हर एक कार्बन पे दो हाइड्रोजन है तो कितने हो जाएंगे ट्वेल्व, और थ्री डिग्री हाइड्रोजन की बात करें तो फिर जीरो। क्लियर। नेक्स्ट देखें, अगर हम यहाँ बात करें तो बेंजीन, बेंजीन का मतलब क्या होता है मैं आपको बताऊं। देखिए ये ऑल्टरनेट, इस सर्किल का मतलब क्या होता है, इस सर्किल का मतलब होता है alternate double single bond, double single double single double single. हर एक कार्बन की अगर मैं बात करूं तो वन टू थ्री, हर एक कार्बन की तीन वैलेंसी पूरी हो चुकी है, तो हर एक कार्बन पे एक एक एच होगा फोर वैलेंसी कंप्लीट करने के लिए, इस तरीके से। और हर एक कार्बन देखिए, एक कार्बन वन और टू डायरेक्टली दो कार्बन से अटैच है, तो हर एक कार्बन इसमें कैसा होगा टू डिग्री। कोई सा भी कार्बन बात कर लें वो टू डिग्री। तो वन डिग्री कार्बन इसमें क्या होंगे जीरो, टू डिग्री कार्बन इसमें कितने होंगे सिक्स, थ्री डिग्री कार्बन भी जीरो, फोर डिग्री भी जीरो, वन डिग्री हाइड्रोजन भी जीरो, टू डिग्री हाइड्रोजन होंगे। हर एक कार्बन पे एक एक एच है और सिक्स एच कार्बन है तो सिक्स ही क्या होंगे एच। क्लियर। नेक्स्ट, नेक्स्ट अगर हम यहाँ देखें तो देखिए जी, अगर हम बात करें तो इसमें क्या है, देखिए यहाँ पे एक कार्बन है, जहाँ भी स्टार्टिंग है, टर्न एंडिंग है या टर्निंग है, वहाँ सब जगह क्या होते हैं कार्बन होते हैं। हर इस कार्बन की अगर हम बात करें तो चारों वैलेंसी कंप्लीट है, तो ये कैसा कार्बन है, फोर डिग्री कार्बन है। मगर बाकी अगर हम कार्बन की बात करें तो इस कार्बन पे भी क्या होगा यहाँ सी एच थ्री, ठीक, इस पे भी क्या होगा सी एच थ्री, ये भी क्या होगा सी एच थ्री और ये भी क्या होगा सी एच थ्री। और ये हर एक कार्बन कैसा होगा वन डिग्री, ये भी वन डिग्री, ये भी वन डिग्री, ये भी वन डिग्री और ये भी वन डिग्री। क्लियर। और ये कैसा है फोर डिग्री। तो वन डिग्री कार्बन की बात करें तो वो कितने हो गए फोर, टू डिग्री कार्बन इसमें जीरो, थ्री डिग्री कार्बन भी इसमें जीरो, फोर डिग्री कार्बन इसमें वन है। अगर वन डिग्री हाइड्रोजन की बात करें तो थ्री, देखो वन टू थ्री फोर कितना हो गया ट्वेल्व, तो कितना आएंगे वो ट्वेल्व। टू डिग्री कोई नहीं होगा, थ्री डिग्री हाइड्रोजन भी कोई नहीं होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ सब जगह ये क्या होंगे कार्बन, ये ये सब जगह क्या होंगे यहाँ कार्बन। जहाँ भी टर्निंग है, एंडिंग है, स्टार्टिंग है, क्रॉसिंग है, वहाँ सब जगह क्या होंगे कार्बन। इस कार्बन की बात करें तो बैलेंसी एक कंप्लीट हो रही तो फोर करने के लिए क्या होगा यहाँ सी एच थ्री। इस कार्बन की दो बैलेंसी पूरी हो रही तो ये क्या होगा सी एच टू, ये भी C H two, C H three, C H two, C H three, यहाँ भी सी एच टू, यहाँ भी सी एच थ्री और ये क्या होगा सी। ठीक, अगर हम बात करें डिग्री की तो देखिए ये कार्बन वन डिग्री, वन डिग्री, जो टर्मिनल कार्बन है वो सब वन डिग्री हो गए। ये two degree, two degree, two degree और ये भी टू डिग्री, और ये कैसा हो गया फोर डिग्री। तो अगर वन डिग्री कार्बन की बात करें तो कितने हो गए फोर, टू डिग्री कार्बन की बात करें तो वो भी कितने हो गए फोर, थ्री डिग्री कार्बन की बात करें तो जीरो, फोर डिग्री कार्बन कितना हो गया वन। अगर वन डिग्री हाइड्रोजन की बात करेंगे तो कितना हो जाएंगे ट्वेल्व, अगर टू डिग्री हाइड्रोजन की बात करेंगे तो कितने हो जाएंगे एट, और थ्री डिग्री हाइड्रोजन की बात करेंगे तो जीरो। क्लियर। नेक्स्ट, अगर हम बात करें इसकी तो देखिए इसमें क्या होगा, हर एक कार्बन पे क्या होगा, C H two, C H two, क्योंकि हर एक कार्बन की दो वैलेंसी कंप्लीट हो रही है, तो हर एक कार्बन डायरेक्टली दो कार्बन से अटैच है, तो हर एक कार्बन क्या होगा इसमें, two degree carbon, two degree carbon. तो इसमें वन डिग्री कार्बन जीरो है, टू डिग्री कितने हो गए, थ्री, थ्री डिग्री कार्बन भी जीरो, फोर डिग्री भी जीरो, वन डिग्री हाइड्रोजन भी जीरो, टू डिग्री हाइड्रोजन की बात करें तो टू और टू फोर, टू सिक्स, और थ्री डिग्री हाइड्रोजन क्या होंगे, जीरो। क्लियर। नेक्स्ट देखिए, यह देखिए यहाँ पे कितने एच होंगे, टू, यहाँ पे कितना एच होगा, एक, और यहाँ पे भी कितना होगा, वन। इस कार्बन की बात करें तो कैसा है, टू डिग्री, इस कार्बन की बात करें तो टू डिग्री, इस कार्बन की भी बात करें तो टू डिग्री। हर एक कार्बन डायरेक्टली दो कार्बन से अटैच है तो टू डिग्री कार्बन हो गया। तो इसमें वन डिग्री हाइड्रोजन कार्बन क्या है, जीरो, टू डिग्री हाइड्रोजन कितने हो गए, थ्री, थ्री डिग्री कितने हो गए, जीरो, फोर डिग्री भी क्या हो गए, जीरो। वन डिग्री हाइड्रोजन भी जीरो, टू डिग्री हाइड्रोजन की बात करें तो टू यहाँ पे और टू ये हो गया, कितना हो गया, फोर, और थ्री डिग्री हाइड्रोजन फिर जीरो हो गया। नेक्स्ट ये देखिए यहाँ पे इस कार्बन पे ये फोर डिग्री कार्बन है और ये सब क्या है, वन डिग्री। क्या होगा यहाँ, C H three, C H three, C H three, ये भी सी एच थ्री, ये भी सी एच थ्री और ये भी सी एच थ्री। ये सभी वन डिग्री होंगे, one degree, one degree, one degree, क्योंकि डायरेक्टली एक ही कार्बन से अटैच है, और ये दोनों क्या होंगे, फोर डिग्री। तो अगर यहाँ बात करें वन डिग्री कार्बन की तो थ्री और three six, two degree zero, three degree zero, four degree कितने हो गए, टू। अगर वन डिग्री हाइड्रोजन की बात करें तो यहाँ पे नाइन ये और नाइन ये कितना हो गया, एट्टीन। टू डिग्री कार्बन भी नहीं है तो हाइड्रोजन भी नहीं होगा, थ्री डिग्री कार्बन भी नहीं है तो हाइड्रोजन भी नहीं होगा, और फोर डिग्री कार्बन पर हाइड्रोजन होता नहीं है। नेक्स्ट बेंजीन में अगर हम देखें तो ये सब ऑल्टरनेट डबल सिंगल बॉन्ड है। मैं आपको चाहूँ तो इस टाइप से स्ट्रक्चर बना सकते हैं, देखिए ये इस तरीके से, यहाँ पे ये, तो इस सर्किल का मतलब होता है alternate double single bond, double single double single double single, इस टाइप से। तो इसमें अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए इस कार्बन की चारों वैलेंसी कंप्लीट हैं तो यहाँ पे एच नहीं होगा। अगर हम देखें तो इस कार्बन की, इस किसी भी कार्बन की बात करें तो तीन ही वैलेंसी कंप्लीट है, देखो वन टू थ्री, तो यहाँ पे भी one H one H one H one H one H one H और वन एच, इस पे कोई भी एच नहीं होगा। क्लियर। तो अगर हम बात करें वन डिग्री, इसमें देखिए ये कार्बन कैसा है, थ्री डिग्री, क्योंकि एक, एक दो और एक तीन कार्बन से अटैच है, ये भी क्या होगा, थ्री डिग्री। अगर बाकी कार्बन की बात करेंगे तो सब क्या होंगे, टू डिग्री हाइड्रोजन होंगे, two degree carbon, two degree hydrogen, ठीक है। तो अगर हम बात करें वन डिग्री कार्बन की तो जीरो, टू डिग्री कार्बन की बात करें तो फोर ये और फोर ये कितना हो गया, एट। थ्री डिग्री कार्बन की बात करें तो कितने हैं, टू। फोर डिग्री कार्बन की बात करें तो जीरो, वन डिग्री हाइड्रोजन भी जीरो होंगे क्योंकि वन डिग्री कार्बन ही नहीं है कोई। टू डिग्री हाइड्रोजन की बात करें तो हर एक कार्बन पे एक एच लगा हुआ है, तो जितने कार्बन होंगे उतने ही क्या हो जाएंगे, टू डिग्री एच। और यहाँ पे थ्री डिग्री कार्बन तो है मगर इस पर कोई एच नहीं है तो क्या हो जाएगा, जीरो। नेक्स्ट, नेक्स्ट अगर हम इसकी बात करें तो देखिए इसमें क्या होगा, यहाँ पे ये थ्री डिग्री कार्बन है, ये भी थ्री डिग्री कार्बन है, मगर अब के इन पे एक एक एच होगा क्योंकि इनकी वैलेंसी फोर कंप्लीट नहीं हो रही, क्योंकि यहाँ पाई बॉन्ड नहीं है, डबल बॉन्ड नहीं है। देखो one two three, one two three, इन सब पे कितने एच होंगे, दो दो एच होंगे, क्योंकि हर एक कार्बन की टू वैलेंसी है। तो ये सब कैसे होंगे, टू डिग्री, ये कैसा होगा थ्री डिग्री, और ये भी क्या होंगे, सब टू डिग्री कार्बन होंगे और सब पे दो दो एच लगे होंगे। क्लियर। तो अगर हम बात करें वन डिग्री कार्बन की तो ज़ीरो है, टू डिग्री कार्बन फोर ये और फोर ये कितने होंगे एट, थ्री डिग्री कार्बन कितने होंगे टू, फोर डिग्री कितने होंगे ज़ीरो। और अब बात करें एच की तो वन डिग्री एच तो इस पर कोई है नहीं, टू डिग्री एच की बात करें तो हर एक कार्बन पे दो एच है, तो कितने कार्बन है फोर और फोर एट, तो एट टू ज़ा कितना हो जाएगा सिक्सटीन एच हो जाएंगे। और थ्री डिग्री एच कितने हैं टू, दो कार्बन है और दो ही क्या हो जाएंगे three degree H. Next next अगर हम इसमें बात कर लें तो देखिए ये क्या होगा C H two, C H two, C H two, ये होगा सी एच, ये होगा सी एच। आप चेक कर लीजिएगा बैलेंसी जहाँ भी एक तीन कंप्लीट है वहाँ एक एच, जहाँ तीन कंप्लीट है एक एच, जहाँ दो बैलेंसी कंप्लीट है वहाँ पे टू एच। क्लियर। तो देखिए, तो अगर हम बात करें इसमें ये सब क्या है, one degree, two degree carbon, two degree carbon, two degree carbon, ये भी टू डिग्री, ये भी two degree, two degree, two degree, two degree, two degree, ये थ्री डिग्री, ये थ्री डिग्री, ये थ्री डिग्री, ये चार क्या है थ्री डिग्री है। ठीक है, तो देखिए अगर हम बात करें इसमें तो वन डिग्री कार्बन ज़ीरो, अगर टू डिग्री की बात करें तो थ्री ये हो गए, one two three four five six seven eight nine, देखो one two three four five six seven eight nine, तो नाइन क्या हो गए टू डिग्री। थ्री डिग्री की बात करें तो एक दो तीन चार, फोर क्या हो गए थ्री डिग्री, और फोर डिग्री कार्बन कोई भी नहीं है। ठीक, बात करें हाइड्रोजन की तो वन डिग्री हाइड्रोजन तो होंगे नहीं, टू डिग्री कितने होंगे, हर एक कार्बन जो टू डिग्री है सब पे कितने एच हैं, दो दो एच हैं, तो टू डिग्री एच कितने हैं जी, टू डिग्री कार्बन है नाइन, तो हाइड्रोजन कितने हो जाएंगे एटीन। थ्री डिग्री कितने हैं, फोर कार्बन है और हर एक कार्बन पे एक एक एच है, तो कितना हो जाएंगे फोर। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट बात करें तो ये ये कार्बन है, ये कार्बन है, ये कार्बन है, कार्बन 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 और यहाँ कार्बन। इस कार्बन पे तीन एच होंगे, इस पे दो एच होंगे, इस पे दो एच होंगे, इस पे कोई भी एच नहीं होगा, चारों वैलेंसी कंप्लीट है, इस पे टू एच होंगे, यहाँ टू एच होंगे और यहाँ वन एच होगा। ये बात करें तो टू डिग्री कार्बन होगा, ये भी टू डिग्री कार्बन होगा, ये वन डिग्री होगा, ये थ्री डिग्री होगा, ये फिर टू डिग्री, ये फिर टू डिग्री, और ये फिर डिग्री की बात करें तो टू डिग्री कार्बन है।
तो वन डिग्री इसमें कितना है? वन। टू डिग्री कितना होगा? One two one two three four और ये फाइव। थ्री डिग्री कार्बन की बात करें तो इसमें एक होगा। फोर डिग्री कार्बन की बात करें तो इसमें कोई भी नहीं होगा। वन डिग्री एच की बात करें तो कितने होंगे? थ्री। टू डिग्री अगर एच की बात करें तो दो दो चार, दो छः, दो आठ, इस पर कोई एच नहीं है तो कितने होंगे? एट। और थ्री डिग्री एच की बात करें तो कितना होगा? वन। क्लियर? देखिए अब देखते हैं degree of alcohol. O H मतलब अल्कोहल। तो देखिए ओ एच की जो अल्कोहल की डिग्री है वो कैसे डिसाइड होगी? ओ एच जिस कार्बन पर अटैच होगा उस कार्बन की जो डिग्री होगी वही क्या होगी? अल्कोहल की डिग्री होगी। मतलब डिग्री ऑफ कार्बन इक्वल होगी डिग्री ऑफ अल्कोहल। जिस डिग्री के कार्बन से ओ एच ग्रुप अटैच है वही क्या कहलाएगी? उसकी डिग्री। तो अल्कोहल की जो डिग्री है उसका रेस्पेक्टिव कार्बन क्या करेगा? डिसाइड करेगा। मतलब ओ एच ग्रुप डायरेक्टली जिस डिग्री के कार्बन से अटैच है वही क्या कहलाएगी? उसकी डिग्री। देखिए अगर हम बात करें यहाँ पे तो ये ओ एच डायरेक्ट इस कार्बन से अटैच है। अब इस कार्बन की डिग्री देखिए, ये कार्बन अनदर वन कार्बन से अटैच है, इधर तो कार्बन है नहीं, तो ये क्या कहलाएगा? वन डिग्री कार्बन। तो ये क्या कहलाएगा? वन डिग्री अल्कोहल, या क्या बोलेंगे? Primary alcohol. Next अगर हम बात करें नेक्स्ट तो देखिए ओ एच जिस कार्बन से डायरेक्टली अटैच है वो कार्बन देखिए, उस कार्बन की डिग्री चेक करिए। ये कार्बन एक और एक दो कार्बन से अटैच है तो क्या कहलाएगा? टू डिग्री कार्बन। तो ये क्या कहलाएगा? टू डिग्री या सेकेंडरी अल्कोहल। नेक्स्ट ओ एच जिस कार्बन से अटैच है वो अनदर तीन कार्बन से अटैच है, तो इस कार्बन की डिग्री क्या हो गई? थ्री। और जो डिग्री कार्बन की होगी वही अल्कोहल की होगी, क्या कहलाएगा? थ्री डिग्री अल्कोहल या टर्सरी अल्कोहल। सेम कहानी, four degree alcohol not possible, क्योंकि इस कार्बन की तीन डिग्री तो देखिए एक डिग्री तो क्या कर लेगा? ओ एच फिल कर लेगा। एक बैलेंसी तो क्या कर लेगा? कार्बन की ओ एच फिल कर लेगा, तो बाकी तीन बैलेंसी अनदर कार्बन से जुड़ सकती है, तो थ्री डिग्री कार्बन पे ही ओ एच हो सकता है। अगर फोर डिग्री कार्बन हुआ तो उसके चारों बैलेंसी कार्बन से फिल हो जाएंगी, तो फिर ओ एच अटैच नहीं हो सकता, तो इसलिए फोर डिग्री अल्कोहल पॉसिबल नहीं होता। नेक्स्ट, तो जैसे अगर हम बात करें यहाँ पे तो देखिए जी ओ एच जिस कार्बन पर अटैच है उस कार्बन की डिग्री चेक करिए। ये कार्बन एक और एक दो, दो कार्बन से अटैच है तो क्या कहलाएगा? टू डिग्री कार्बन, तो ये क्या कहलाएगा? Two degree alcohol. Next, O H जिस कार्बन पर अटैच है वो, वो देखिए ये कार्बन केवल इस एक कार्बन से अटैच है, तो ये क्या कहलाएगा? वन डिग्री कार्बन, तो ये क्या कहलाएगा? One degree alcohol. Next, O H जिस कार्बन पर अटैच है ये कार्बन देखिए एक दो और एक तीन, तीन कार्बन से अटैच है, तो ये क्या कहलाएगा? थ्री डिग्री कार्बन, तो ये क्या कहलाएगा? Three degree alcohol. Clear? Next, यहाँ देखिए ओ OH जिस कार्बन पर अटैच है वो अनदर वन टू और थ्री, तीन कार्बन से अटैच है, तो ये क्या कहलाएगा? थ्री डिग्री कार्बन, और ये क्या कहलाएगा? Three degree alcohol. जो डिग्री कार्बन की होगी वही किसकी होगी? ओ OH की। ओ OH इस कार्बन से अटैच है और ये कार्बन अनदर वन कार्बन से अटैच है, तो क्या कहलाएगा? वन डिग्री कार्बन, तो ये वन डिग्री अल्कोहल। यहाँ देखिए ओ OH इस कार्बन से अटैच है, तो ये कार्बन वन और टू दो कार्बन से अटैच है, तो ये कार्बन कैसा कहलाएगा? टू डिग्री कार्बन, और टू डिग्री कार्बन है तो क्या कहलाएगा? Two degree alcohol. Next देखिए ओ OH जिस कार्बन से अटैच है ये कार्बन एक और एक दो से अटैच है, तो क्या कहलाएगा? Two degree. यहाँ अगर हम बात करें तो ओ OH जिस कार्बन से अटैच है वो अनदर वन कार्बन से अटैच है, तो ये क्या कहलाएगा? One degree alcohol. O OH जिस कार्बन से अटैच है वो कार्बन अगर हम बात करें तो वन टू और थ्री कार्बन से अटैच है, तो ये थ्री डिग्री कार्बन होगा, तो ये क्या कहलाएगा? Three degree alcohol. O H जिस कार्बन से अटैच है वो वन और टू दो कार्बन से अटैच है, तो ये क्या कहलाएगा? Two degree alcohol. O H की अगर हम बात करें तो यहाँ देखिए वन टू और थ्री तीन कार्बन से अटैच है, तो ये क्या कहलाएगा? Three degree alcohol. इसकी बात करें तो देखिए इसमें दो ओ एच ग्रुप हैं, तो ये कार्बन कितने से अटैच है? एक और एक दो, तो ये टू डिग्री है और वो कैसा है? थ्री डिग्री है। तो ये क्या है? टू डिग्री अल्कोहल भी प्रेजेंट है और उसमें थ्री डिग्री अल्कोहल भी प्रेजेंट है, तो थ्री डिग्री अल्कोहल भी लिखेंगे एंड टू डिग्री अल्कोहल भी लिखेंगे, ठीक है। दोनों ही टाइप के डिग्री अल्कोहल इसमें प्रेजेंट है। चलिए, तो दो अल्कोहलिक ग्रुप प्रेजेंट है, एक की डिग्री थ्री है और एक की डिग्री कितनी है? टू। तो इसमें क्या लिखेंगे? Both two degree alcohol and three degree alcohol. यहाँ बात करें ओ OH जिस कार्बन से अटैच है ये कार्बन अनदर वन कार्बन से अटैच है, तो क्या कहलाएगा? वन डिग्री कार्बन, तो ये क्या कहलाएगा? One degree alcohol. देखिए degree of amine, degree of amine अगर हम देखें तो अमीन की जो डिग्री है, अमीन मतलब एन, ये ये जी एन। अब इस एन की डिग्री चेक करेंगे, जो एन की डिग्री होगी वही किसकी होगी? अमीन की डिग्री होगी। एन, अमीन का जो एन है वो अनदर कितने कार्बन से डायरेक्टली अटैच है वो कहलाएगी एन की डिग्री, और वही क्या कहलाएगी? अमीन की डिग्री। तो nitrogen is the directly attached one carbon. अगर नाइट्रोजन डायरेक्टली वन कार्बन से अटैच है तो वन डिग्री अमाइन कहलाएगी, डायरेक्टली टू कार्बन से अटैच है तो टू डिग्री अमाइन कहलाएगी, और अगर नाइट्रोजन डायरेक्टली थ्री कार्बन से अटैच है तो थ्री डिग्री अमाइन कहलाएगी। जैसे यहाँ अगर हम बात करें तो एन, तो एन डायरेक्टली क्या है, इसे कार्बन से अटैच है, ये कोई भी कार्बन चेन होगी तो कोई भी कार्बन चेन हो मगर डायरेक्टली एन तो एक ही कार्बन से अटैच होगा, तो क्या कहलाएगा? वन डिग्री, या कह सकते हैं प्राइमरी अमाइन। यहाँ पे देखें एन तो दो कार्बन से अटैच होगा, एक लेफ्ट और एक राइट, तो क्या कहलाएगा? टू डिग्री अमाइन, या कह सकते हैं सेकेंडरी अमाइन।
ये देखिए यहाँ पे जो नाइट्रोजन है वो थ्री कार्बन से अटैच है, तो ये थ्री डिग्री या टर्सरी अमीन। क्लियर। नेक्स्ट देखिए जरा, अगर हम बात करें यहाँ पे तो ये एन इस डायरेक्टली एक कार्बन से अटैच है, तो क्या कहलाएगा? वन डिग्री अमीन। या एन देखें तो डायरेक्टली इसे एक कार्बन से अटैच है, तो ये क्या कहलाएगा? वन डिग्री अमीन, या बोल सकते हैं प्राइमरी अमीन। एन डायरेक्टली इसे एक कार्बन से अटैच है, तो ये भी क्या कहलाएगा? वन डिग्री अमीन। यहाँ पे भी एन डायरेक्टली से एक कार्बन अटैच है, तो क्या कहलाएगा? One degree amine. Next देखिए, यहाँ एन देखें तो ये टू कार्बन से अटैच है, एक लेफ्ट और एक राइट, और टू कार्बन से अटैच हो गया तो ये क्या कहलाएगा? Two degree amine. N एक यहाँ और एक यहाँ, टू कार्बन से अटैच है तो टू डिग्री अमाइन, अमाइन या अमीन, ठीक है। नेक्स्ट एन देखिए, एक इधर और एक इधर, टू कार्बन से अटैच है तो टू डिग्री अमीन। यहाँ देखिए एक ये कार्बन होगा, एक ये कार्बन होगा, एक ये कार्बन होगा, तो ये क्या कहलाएगा? Three degree amine. Next N, एक कार्बन ये हो गया, एक कार्बन ये हो गया, तो ये क्या कहलाएगा? Two degree amine. One two और थ्री, तो कितने कार्बन से अटैच है ये? तीन कार्बन से अटैच हो गया, तो क्या कहलाएगा? Three degree amine. यहाँ देखिए एन केवल एक ही कार्बन से अटैच है तो वन डिग्री अमीन। नेक्स्ट ये नाइट्रोजन, देखिए इस पे क्या आ गया, एक नाइट्रोजन की बैलेंसी तीन बैलेंसी होती है, एक बैलेंसी आपने इसमें एक्स्ट्रा कर दी है तो क्या आ जाएगा? प्लस। जब कभी भी किसी एटम की बैलेंसी एक्स्ट्रा हो जाएगी तो उस पर क्या आ जाएगा? प्लस। एक बैलेंसी नॉर्मल बैलेंसी से कम रह जाएगी तो क्या आ जाता है? माइनस। तो अगर हम इसको बात करें तो क्या होगा? वन टू थ्री फोर, तो ये क्या कहलाएगा? फोर डिग्री, या कह सकते हैं क्वार्टनरी, और क्या कहलाएगा? Ammonium ion, ammonium salt. Salt क्यों बोलते हैं? क्योंकि कहीं ना कहीं ये कैटायन है तो एनायन भी इसके साथ अटैच होगा, तो इसे क्या बोल देंगे? क्वार्टनरी अमोनियम सॉल्ट। ठीक, सेम कहानी यहाँ देखें तो इसमें भी एन अगर हम बात करें वन टू थ्री और जी फोर, तो फोर कार्बन से अटैच है तो ये भी क्या हो जाएगा? क्वार्टनरी या four degree ammonium salt. Next देखें अगर हम बात करें इसकी तो ये वन डिग्री है कि टू डिग्री है कि थ्री डिग्री है, तो देखिए नाइट्रोजन एक कार्बन ये है, एक कार्बन ये है और एक कार्बन ये है, तो कितने कार्बन से अटैच है? थ्री से, तो क्या कहलाएगा ये? Three degree. क्लियर, तो क्या हो गया ये? Three degree. यहाँ देखें इसमें नाइट्रोजन की बात करें तो नाइट्रोजन इस एक कार्बन तो इधर अटैच है, एक कार्बन से ये अटैच है, तो कितने से अटैच है? टू से, तो ये क्या कहलाएगा? Two degree. Clear.
तो देखो ये नॉर्मल बेसिक सी बात है, जैसे अगर हम बात करें वाटर, ये क्या है, न्यूट्रल। यहाँ पे ऑक्सीजन की नॉर्मल वैलेंसी कितनी होती है, टू, दो लोन पेयर के साथ। ये इनऑर्गेनिक में आप पढ़ेंगे आगे डिटेल में जब केमिकल बॉन्डिंग चलेगी। यहाँ देखिए इसमें ऑक्सीजन की वैलेंसी हमने कितनी कर दी, थ्री। अगर एक वैलेंसी एक्स्ट्रा हो जाएगी तो इस पर क्या आ जाएगा, प्लस, और एक लोन पेयर क्या हो जाएगा, रिड्यूस। अब लोन पेयर कितना रह जाएगा, वन, पहले कितने थे, टू। अगर एक वैलेंसी कम कर देंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस, और एक लोन पेयर क्या हो जाएगा, इंक्रीज। अब लोन पेयर कितने हो जाएंगे, थ्री। ठीक है, तो इसे बोलते हैं न्यूट्रल, इसे बोल देंगे पॉजिटिव चार्ज हो गया इस पर, और ये यानी कि हाइड्रोनियम आयन बोल देते हैं, ये ऑक्साइड आयन हो जाएगा नेगेटिव। सेम कहानी नाइट्रोजन में, नाइट्रोजन की नॉर्मल वैलेंसी कोवलेंसी कितनी होती है, तीन। कोवलेंसी मतलब कितने कोवलेंट बॉन्ड बना रहा है, तो कितना हो गया, तीन, एक लोन पेयर के साथ, क्योंकि आउटर मोस्ट में पांच इलेक्ट्रॉन है, तीन की बॉन्डिंग करेगा, दो इलेक्ट्रॉन क्या रहेंगे, फ्री। एक वैलेंसी आपने बढ़ा दी तो इस पर अब क्या आ जाएगा, प्लस, और लोन पेयर क्या हो जाएगा, जीरो। तो इसे बोलते हैं अमोनियम, या क्या कहलाएगा, क्वाटनरी। ऐसी सेम कहानी, माइनस आ जाएगा अगर दो एक वैलेंसी कम कर देंगे तो माइनस आ जाएगा। देखिए तीन वैलेंसी है, चार कर दी तो प्लस आ गया, और एक कम कर दी तो माइनस आ गया। माइनस आएगा तो लोन पेयर बढ़ेगा, प्लस आएगा तो लोन पेयर घटेगा। क्लियर? तो देखिए आगे, तो जैसे अगर हम बात करें यहाँ पे, तो एन पे क्या हो गया, ये प्लस चार्ज। तो कहीं भी प्लस आया तो कहीं भी जरूर माइनस होगा, क्योंकि ये सॉल्ट बन जाएगा। तो इसे क्या बोलेंगे, फोर डिग्री, या बोलते हैं क्वाटनरी अमोनियम सॉल्ट। ठीक है, यहाँ पे अगर हम क्या लगा लें, जैसे आर लगा सकते हैं, तो ये आर कर दें, इसको आर कर दें, आर कर दें, तो बैलेंसी कितनी हो जाएगी, फोर, मतलब डिग्री कितनी हो जाएगी, फोर। ऐसे कर लें आर फोर। ठीक है, क्या कर लें, कोई भी कार्बन चेन, तो ये क्या लाएगा, क्वाटनरी, या कह सकते हैं four degree ammonium salt. Salt समझ रहे हैं क्यों, क्योंकि प्लस है तो साथ में कहीं माइनस भी होगा। क्लियर? तो जैसे इस पे प्लस है तो ऐसे इस पे क्या होगा, ये माइनस भी होगा। आप यहाँ पे क्या ले लें, कोई भी कार्बन चेन। नेक्स्ट, तो इसी तरीके से हमने क्या करा था इसको, ये अगर हम इस कार्बन नाइट्रोजन की बात करें तो ये कितने कार्बन से अटैच हो गया था, वन टू थ्री और फोर। तो फोर से अटैच हो गया तो क्या बोल रहे थे इसको, क्वाटनरी, यानी कि फोर डिग्री। सेम कहानी यहाँ पे एन पे अगर हम बात करें तो वन टू और थ्री, केवल थ्री कार्बन अटैच थे तो क्या कहलाएगा ये, थ्री डिग्री। जैसे यहाँ पे था तो नाइट्रोजन एक और एक दो कार्बन से अटैच था, इसलिए क्या कहला था, टू डिग्री। सेम बिल्कुल जैसे अल्कोहल की डिग्री डिसाइड होती है, ऐसे ही किसकी डिग्री डिसाइड होती है, alkyl halide की। डिग्री ऑफ alkyl halide मतलब कार्बन चेन पे कोई भी हेलोजन लग जाए तो उसे क्या बोलते हैं, alkyl halide. तो इसकी डिग्री जो डिसाइड होगी, जो डिग्री कार्बन की होगी वही डिग्री किसकी होगी, alkyl halide की। या कह सकते हैं alkyl halide जिस डिग्री के कार्बन पर जुड़ा होगा वही उसकी क्या होगी, डिग्री। तो बस आपको ध्यान रखना है, अल्कोहल हो या alkyl halide हो तो उसकी डिग्री डिसाइड करता है जिस भी डिग्री के कार्बन से वो डायरेक्टली अटैच होती है। मगर अमीन की जो डिग्री है वो खुद नाइट्रोजन डिसाइड करता है कि नाइट्रोजन अनदर कितने कार्बन से अटैच है। तो देखिए अगर हम बात करें ये सी एल इस कार्बन पर अटैच है और ये कार्बन केवल एक ही कार्बन से अटैच है, तो क्या कहलाएगा ये 1 degree alkyl halide. Clear. यहाँ देखिए सी एल जिस कार्बन पर अटैच है वो कार्बन एक और एक दो कार्बन से अटैच है, तो ये 2 डिग्री कार्बन है, तो क्या कहलाएगा 2 डिग्री alkyl halide. C L जिस कार्बन से अटैच है वो कार्बन 1, 2 और 3 कार्बन से अटैच है, तो क्या कहलाएगा ये 3 डिग्री alkyl halide. यहाँ अगर हम बात करें तो सी एल जिस कार्बन से अटैच है वो कार्बन 1 और एक दो, दो कार्बन से अटैच है, तो क्या कहलाएगा 2 डिग्री। सेम कहानी यहाँ पे सी एल जिस कार्बन से अटैच है वो 1 और एक दो, दो कार्बन से अटैच है, तो ये भी क्या कहलाएगा 2 डिग्री। क्लियर। अब इसी लेक्चर की मैंने आपको डीपीपी डाल रहा हूँ, ठीक है। इसको आप कंप्लीट एक बार सही से अच्छे से करके देख के फिर इसको डीपीपी सॉल्व करिए, उससे आपको पता चलेगा कि आपको कितना आया है, ठीक है। चलिए, thank you.